Hello friends, welcome to my channel Tasty Treasure. अदरक और हरी मिर्च का ये तीखा चटपटा अचार देखकर आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। आजकल मार्केट में ताज़ा अदरक आसानी से अवेलेबल है और ताज़ा अदरक और हरी मिर्च का ये अचार खाने में तो टेस्टी लगता ही है, साथ ही ये डाइजेस्टिव भी है और खाने को पचाने में हेल्प करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अदरक और हरी मिर्च का तीखा चटपटा अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम तीखी वाली हरी मिर्च ली है और 100 ग्राम ही मैंने यहाँ पर ताज़ा वाला अदरक लिया है। फ्रेंड्स, इस मौसम में जो अदरक है वो एकदम ताज़ा आ रहा है और इसका अचार बहुत ही टेस्टी बनता है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी तुस नहीं होते हैं। अदरक और हरी मिर्च को मैंने अच्छी तरह से साफ पानी में धोकर तीन से चार घंटे के लिए धूप में अच्छी तरह से सुखा लिया था। इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है, पूरा पानी इसका अच्छी तरह से सूख चुका है। अचार बनाने के लिए हम जब भी कोई INGREDIENTS लेते हैं तो उन्हें धोकर अच्छी तरह से सुखा लें, इससे अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। और अब हम अदरक और हरी मिर्च को काट कर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक हरी मिर्च ली है, इसका हम डंठल हटा देंगे और इसके बाद इस तरह से इसे लंबाई में दो टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसी तरह से हम सारी हरी मिर्च को काट कर तैयार करेंगे। अभी हम इसे एक साइड पर रख देते हैं और अब हम अदरक को भी काट कर तैयार करेंगे। इसके लिए हम अदरक को लेंगे, सबसे पहले हम इसका छिलका उतार लेंगे। इस तरह से हम इसका एकदम पतला पतला छिलका उतारेंगे। सारे अदरक में से मैंने छिलका अलग कर दिया है और अब हम इसे काट लेते हैं। इसके लिए हम अदरक का एक पीस लेंगे और इस तरह से लंबाई में इसे काटेंगे और इसके बाद इस तरह से तिरछा कट लगा देंगे। आप चाहें तो अपने मनपसंद किसी भी तरीके से अदरक को काट सकते हैं। इसी तरह से हम सारे अदरक को काट कर तैयार करेंगे और अदरक को भी हम मिर्च के साथ ही रख देते हैं। और अब हम अचार के लिए कुछ मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे। इसके लिए एक पैन को मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून Saunf, एक टेबलस्पून साबुत धनिया, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच अजवाइन और एक छोटा चम्मच Methi Dana. और अब हम इन सबको हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। मसालों को ड्राई रोस्ट करने से इनका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है, इससे अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। साथ ही मसालों को ड्राई रोस्ट करने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और हमारे अचार का टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो जब भी अचार बनाएं मसालों को ड्राई रोस्ट कर कर ही लें। गैस की फ्लेम हम लो रखेंगे और मसालों को हम लो फ्लेम पर ही ड्राई रोस्ट करेंगे।
मसालों को लगभग आधा मिनट भूनने के बाद हम इसमें 2 tbsp पीली सरसों भी ऐड कर देंगे। और अब हम सरसों को भी बाकी मसालों के साथ ड्राई रोस्ट कर लेंगे। पीली सरसों से हमारे achar में हल्का खट्टापन आता है, जो कि achar में बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन अगर आपके पास पीली सरसों ना हो तो आप इसकी जगह राई या काली सरसों भी ले सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले भुन गए हैं। लगभग 2 मिनट के लिए हमने इन्हें धीमी आंच पर भून लिया है और इनमें से खुशबू भी आने लगी है। गैस की फ्लेम अब हम बंद कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब हमारे मसाले ठंडे हो जाएं तो एक मिक्सर जार में डालकर हम इन्हें दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें मसालों को पीसना है, बिल्कुल भी बारीक नहीं करना है। मैंने इन्हें दरदरा ही रखा है और अब हम इन्हें एक साइड पर रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक छोटा तड़का पैन लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ लगभग 6 tbsp सरसों का तेल। achar बनाने के लिए हमेशा सरसों के तेल का ही यूज़ करें, इससे achar ज़्यादा अच्छा बनता है। और अब हम सरसों के तेल को धुआं उठने तक गर्म करेंगे। और जब तेल में से धुआं निकलने लगे तो गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और तेल को ठंडा होने देंगे। हमें तेल को हल्का गुनगुना रहने तक ठंडा करना है। और अब हम एक मिक्सिंग बॉल लेंगे और हमने जो अदरक और हरी मिर्च काट कर रखी थी उसे हम बॉल में डाल लेंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे हमारे achar में बहुत ही अच्छा कलर आएगा और ये तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है, क्योंकि हमारी हरी मिर्च ऑलरेडी तीखी है तो हम इसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं करेंगे। आधा छोटा चम्मच हींग और 2 छोटे चम्मच या स्वाद के अनुसार नमक। फ्रेंड्स, achar में नमक हमेशा थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ही डलता है। और इसके साथ ही हमने जो दरदरा मसाला पीसा था उसे भी हम बॉल में ही डाल लेंगे। और हमारा तेल भी ठंडा होकर गुनगुना ही रह गया है। हमें इसे इतना ठंडा करना है कि ये हल्का गर्म तो हो, लेकिन जब हम इसमें उंगली डालें तो हमारी उंगली जले ना। इसे भी हम achar के साथ ही मिक्स कर लेते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ 2 tbsp सिरका। सिरका डालने से एक तो achar की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और साथ ही achar में हल्का खट्टा टेस्ट भी आता है, जो कि अदरक और मिर्च के achar में बहुत ही अच्छा लगता है। और सारे मसालों को हम अदरक और मिर्च के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा अदरक और हरी मिर्च का तीखा चटपटा achar बनकर तैयार है। इसे आप बनाने के तुरंत बाद ही सर्व कर सकते हैं। इसे आप किसी कांच के जार या चीनी मिट्टी की बरनी में डालकर स्टोर करें, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि जो भी जार या बरनी आप लें वो बिल्कुल साफ होना चाहिए और अच्छी तरह से सूखा हुआ होना चाहिए। फ्रेंड्स, इसे आप 3 से 4 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। ये achar टेस्टी तो होता ही है, साथ ही डाइजेस्टिव भी होता है। ये achar आपके खाने के स्वाद को दुगना तिगुना कर देगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें।